All right ladies and gentleman, तो आज हम बात करेंगे कि जो वाइफ है, ओके, वाइफ है और जो हस्बैंड है वो अपने शादी के काल में, यानी कि एक शादी के बाद एक पीरियड हो जाता है ना लंबा, ठीक है, मतलब पूरे शादी टाइम पीरियड, तो वो कौन सी धारा अपने हस्बैंड पर अप्लाई नहीं कर सकती। ओके, हम बात कर रहे हैं लाइफ टाइम की। होता है ना कि भाई कुछ ऐसी धारा भी है हमारे Indian society में, indian law में, जो कि हम अपने हस्बैंड पे कभी भी नहीं लगवा सकते, ठीक है। तो वो क्या क्या है तो जान लीजिए। तो पहली है 376, कभी भी आप अपने हस्बैंड पर रेप केस नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि इंडिया में marital rape एग्जिस्ट ही नहीं करता, ठीक है। हालांकि अगर आप रेप की डेफिनेशन पढ़ोगे और आपके साथ जो सिचुएशन हुई होगी वो सेम है, लेकिन indian law में marital rape एग्जिस्ट ही नहीं करता, ठीक है, यानी कि आप रेप केस नहीं कर सकते। अगर आप रेप की डेफिनेशन पढ़ोगे उसमें है कि अगर कोई ज़बरदस्ती सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है तो वो रेप की कैटेगरी में आता है, लेकिन अगर वही आपका हस्बैंड है, ओके, वहीं आपकी ज़बरदस्ती होती है तो वो रेप की कैटेगरी में नहीं आएगा, ठीक है, कभी भी नहीं आएगा। आगे आ जाए पार्लियामेंट कोई अमेंडमेंट कर दे तो हम कह नहीं सकते, प्रेजेंट तक कोई नहीं आएगा, ठीक है। नेक्स्ट थिंग क्या है, 354, यानी कि छेड़छाड़ का, स्टॉकिंग का, ठीक है, ब्लैकमेलिंग का, ये सब आप आरोप अपने हस्बैंड पर नहीं लगा सकते। तो अब कुछ लोगों के माइंड में आ रहा है कि भाई ऐसे तो मतलब ये लगेगा ही नहीं, कुछ इसका एक्सेप्शन भी तो होगा। तो देखो एक्सेप्शन है, ठीक है। सपोज़ आपने जुडिशियल सेपरेशन ले लिया है, ठीक है, सपोज़ आपने जुडिशियल सेपरेशन ले लिया, मान के चलो दो, दो साल का, कि भाई कोर्ट ने आपको डिग्री पास कर दी भी तुम 2 साल अलग अलग रहो, तो जो ये टाइम पीरियड है ना, इसमें अगर हस्बैंड आपके साथ छेड़छाड़ करता है या सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है, मान के चलो, तो वो रेप की कैटेगरी में आएगा, ओके। या फिर सपोज़ आपका डाइवोर्स हो गया है, ठीक है, आप मेंटेनेंस ले रहे हो, उसके बाद हस्बैंड कुछ ऐसी हरकतें करता है, यानी कि रेप करता है या फिर छेड़छाड़ करता है, तब ये अप्लाई होगी। अगर आपकी शादी हो रखी है और आपने कुछ डाइवोर्स वगैरह कुछ नहीं लिया है, ठीक है, तो आप ये वाली धारा अपने हस्बैंड पर कभी भी अप्लाई नहीं कर सकते। हालांकि आपके साथ छेड़छाड़ होता हो, ठीक है, मतलब उस तरीके से रेप होता हो, अननेचुरल सेक्स होता हो, तो वो सब आप रेप केस नहीं कर सकते, ठीक है। अब ग्राउंड क्या है, तो अगर मान लो आपको छुटकारा चाहिए तो आप अननेचुरल सेक्स के बेस पे डाइवोर्स ले सकते हो, यानी इस चीज़ को ग्राउंड बना के, लेकिन बर्डन ऑफ प्रूफ आपके ऊपर लाई करेगा हमेशा हर बार, ठीक है। So I hope it is clear.